Hello Dosto, welcome to Dev MTR और ये है yamaha की newly launch FZX। Yamaha ने इसको नॉन ब्लूटूथ और ब्लूटूथ दो वेरिएंट के साथ 150 सीसी इंजन के साथ इंडियन मार्केट में लॉन्च किया है। इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिलने वाले हैं, ऑन रोड प्राइस क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना। इसमें आपको तीन कलर का ऑप्शन मिलता है। ये है इसका Metallic Blue और दूसरा मिलता है मैट ब्लैक कलर और ये है दोस्तों इसका तीसरा मैट कॉपर कलर। तो सबसे पहले मैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करता हूं। तो यहाँ पर आपको एक यूनिक और एक प्रीमियम टाइप की डिजाइन देखने को मिल जाती है इसकी हेडलाइट में, और ये जो है मेटल की दी गई है और इसमें आपको तीन DRLs देखने को मिल जाएंगी राउंड शेप में, और इसके बीच में मिल जाती है आपको प्रोजेक्टर लाइट, जैसा कि मैं इसको ऑन करके दिखा देता हूँ। तो इसमें आपको अच्छी खासी नाइट के लिए रोशनी देखने को मिल जाएगी और लुकिंग भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। यहाँ पर आपको नॉर्मल बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं जो आपको yamaha बाइक में मोस्टली देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको नेम प्लेट का ऑप्शन दिया गया है और इसके फ्रंट वाले मड गार्ड की तरफ चलें तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी लुकिंग इसकी अट्रैक्टिव दी गई है और इसका जो मड गार्ड है वो फुली मेटल का दिया गया है और यहाँ पर भी इसका जो होल्डर वो मेटल का दिया गया है। यहाँ पर आपको ABS की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों इसके फ्रंट में आपको मिल जाता है दो सौ बयासी एम एम का single channel ABS braking system, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। इसमें आपको 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इसके एलॉय व्हील्स के ऊपर आपको जो है एक ब्लू कलर की लाइनिंग देखने को मिल जाती है, जो कि इसके लुक को कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रही है। और यहाँ पर आपको 180/17 का टायर साइज मिल जाता है फ्रंट में। इसके जो टायर हैं वो MRF कंपनी के हैं जो कि ट्यूबलेस हैं और ऑफ रोड के हिसाब से डिज़ाइन किए गए हैं। और इसके फ्रंट में आपको मिल जाते हैं टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन और इसके सस्पेंशन के ऊपर आपको जो है रबर गेटर दिए गए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं। और इसके ओवरऑल लुक की बात करें तो यहाँ से आप इसका लुक देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और एक प्रीमियम लुक मिल जाता है। और इसकी जो थीम है वो पूरी की पूरी ब्लैक दी गई है, क्रोम का काफ़ी कम यूज किया गया है। और इसके फ्यूल टैंक पे देखोगे तो ग्लॉसी फिनिश ब्लू कलर मिल जाता है। यहाँ पर आपको FZX की ब्रांडिंग और यहाँ पर आपको जीरो वन का स्टिकर मिल जाता है व्हाइट कलर का, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की लाइनिंग इसके फ्यूल टैंक पर मिल जाती है और ओवरऑल इसका जो फ्यूल टैंक है वो काफ़ी बड़ा दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है और इसमें आपको एक रेट्रो डिज़ाइन देखने को मिल जाती है जो कि प्लास्टिक की है। यहाँ पर आपको नट्स भी दिए गए हैं और इसकी जो लुकिंग है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। और यहाँ पर आपको फ्यूल कैप दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसके की सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको की पॉइंट दिया गया है। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो फुली डिजिटल टाइप का मीटर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट मिल जाता है। यहाँ पर आपको RPM देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है वॉच देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको स्पीड और यहाँ पर आपको फ्यूल इंडिकेशन, यहाँ पर आपको माल फंक्शन, टर्न सिग्नल और यहाँ पर आपको न्यूट्रल लाइट और main headlight, indication light, overall सारी इंडिकेशन लाइट आपको इसमें देखने को मिल जाती है। इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाती है।
और इसके हैंडल बार लेफ्ट की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाता है जो कि नॉर्मल टाइप का दिया है। तो यहाँ पर आपको मिल जाता है पासिंग का स्विच और यहाँ पर आपको लो बीम हाई बीम का स्विच मिल जाता है। यहाँ पर आपको मेन हेडलाइट का स्विच मिल जाता है और नीचे की साइड में आपको इंडिकेटर का और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। अब मैं आपको इसके दूसरी साइड में ले चलता हूँ तो यहाँ पर आपको जो है इंजन किल का स्विच मिल जाता है जो कि रेड कलर का दिया गया है और इसके नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिल जाता है। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। तो जैसा कि ये बाइक है जो है स्टार्ट हो चुकी है, तो यहाँ पर आप इसके एग्जॉस्ट का और इसके इंजन का साउंड सुन सकते हो। तो इसमें आपको एक हैवी सा साउंड सुनने को मिल जाएगा, जैसा कि आप इसके एग्जॉस्ट पे नोट कर सकते हो। तो दोस्तों इसका साउंड आपको इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का कैसा लगा आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अब मैं इसकी चाबी को ऑफ कर देता हूँ। तो यहाँ से अगर मैं इसकी साइड प्रोफाइल को देखूँ तो इसके साइड जो पैनल है वो प्लास्टिक के दिए गए हैं मैट फिनिश में, और यहाँ पर आपको yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है। तो यहाँ भी आप इसके साइड पैनल को देख सकते हो, इसका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इसकी सीट की बात करें तो ऑरेंज लेदर फिनिश में सीट मिल जाती है। इसकी जो कुशनिंग काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और काफ़ी चौड़ी और एक लंबी सीट यहाँ पर आपको प्रोवाइड की गई है इस बाइक के अंदर। अब इसके रियर की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है जो कि नॉर्मल टाइप का है। और इसकी रियर वाली टेल लैम्प की बात करें तो एलईडी की टेल लैम्प इसमें आपको देखने को मिल जाती हैं और नॉर्मल बल्ब वाले इंडिकेटर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके रियर वाले मडगार्ड की जो डिजाइन है वो काफ़ी यूनिक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है और इसके दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाते हैं। अब इसके रियर वाले टायर की बात करें तो काफ़ी चौड़े टायर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि ऑफ रोडिंग के हिसाब से डिजाइन किए गए हैं। इसके टायर के साइज की बात करें तो एक सौ चालीस साठ सत्रह का टायर साइज मिल जाता है और इसके एलॉय व्हील्स पर आपको जो है ब्लू कलर की लाइनिंग देखने को मिल जाती हैं और 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। अब इसके रियर वाले ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो 220 mm की डिस्क ब्रेक इसके रियर में आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके रियर में दिया गया है seven step adjustable mono cross type का सस्पेंशन, जिसको आप अपने वेट और डिमांड के हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो दोस्तों। अब इसके टायर के ऊपर मिल जाता है आपको एक टायर हगर ब्लैक कलर का, और जो कि इस बाइक को गंदा होने से बचाता है पानी और कीचड़ से, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। अब इसके एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको मेटल का एग्जॉस्ट मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको एक प्लेट भी दी गई है और जो कि ब्लैक मैट फिनिश के साथ आता है। इसकी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा यूनिक बनाई गई है और प्रीमियम भी है। और यहाँ पर आपको पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है और यहाँ पर आपको जो है राइडर के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक मेटल का ब्रेक पैड। अब इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 165 mm इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगा। अब मैं बात करूं इसके इंजन और पावर को लेकर तो इसमें आपको 149 सीसी का air cooled four stroke S O S C two valve type का इंजन मिलता है। इसकी मैक्सिमम पावर की बात करें तो 12.4 पी एस की पावर मिलती है, 7250 आरपीएम पर। इसके मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो 13.3 एनएम का टॉर्क मिलता है 5500 आरपीएम पर। और इसके एग्जॉस्ट पे आपको मिल जाता है एक बड़ा सा कैटेलिटिक कन्वर्टर जो कि BS6 की पहचान मानी जाती है। और इस कैटेलिटिक कन्वर्टर के ऊपर आपको एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ भी आपको जो स्पार्क प्लग और इसके इंजन हेड पे भी सेंसर देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम दिया गया है दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको इसके नीचे की साइड में ले चलता हूँ तो यहाँ पर आपको जो है इंजन काउल देखने को मिल जाएगा जो कि फुली मेटल का दिया गया है, जो कि इंजन को प्रोटेक्ट करने के लिए लगाया गया है। अब आप इसके ऊपर की साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको रेडिएटर जैसा सेटअप दिया गया है डिजाइन के हिसाब से, बट इस बाइक में आपको रेडिएटर नहीं मिलेगा। अब इसके साइड की तरफ चलें तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक रेट्रो लुकिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके साइड वाले पैनल पर आपको जो है मेटल की प्लेट दी गई है जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रही है दोस्तों। तो मैं आपको इसके दूसरी साइड में ले चलता हूँ तो यहाँ से आप इसके फ्रंट लुक को देख सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और आप इसके दूसरी साइड से भी, यहाँ से भी आप इसके लुक को देख सकते हो, काफ़ी रेट्रो लुकिंग इस बाइक में आपको देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको जो है एक सिंगल हॉर्न दिया गया है इस बाइक के अंदर। और इसके इंजन की साइड में चलें तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मैट ब्लैक फिनिश में इंजन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये वाला जो इंजन है वो आपको FZS में देखने को मिलता था पहले, और इसमें आपको 5 गियर मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको जो एडजस्टेबल फुटरेस्ट भी दिया गया है, साइड स्टैंड और मैन स्टैंड भी देखने को मिल जाएगा। इसके साइड स्टैंड में भी आपको सेंसर देखने को मिल जाएगा और यहाँ से भी आप इसके एडजस्टेबल फुटरेस्ट को देख सकते हो। और साइड पैनल यहाँ भी आपको yamaha की ब्रांडिंग के साथ दे रखा है। और यहाँ पर इसके रियर की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है और यहाँ पर आपको साइड गार्ड दिया गया है ब्लैक कलर का। और यहाँ से आप देख सकते हो इसका जो टायर हगर जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है दोस्तों। तो जैसा कि आप इसके लुक को देख सकते हो कैसा लग रहा है। और यहाँ पर आपको ओपन चैन सेट कवर दिया गया है जिस बाइक के अंदर। तो दोस्तों अब मैं बात करूँ इसके प्राइस को लेकर तो ये बाइक अवेलेबल है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata में। और इसका एक्स शोरूम प्राइस है एक लाख बीस हज़ार छः सौ रुपये और इसका ऑन रोड प्राइस है एक लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो दोस्तों अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। शोरूम का नाम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का on road price new FZX का बता दूंगा दोस्तों कमेंट करके। तो दोस्तों फाइनली ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर ये वीडियो आपको वाकई अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर दोस्तों आपके मन में कोई डाउट या सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ लेना। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।